हाय फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ मैं अपने YouTube channel agritech with Akash पे आप सभी लोगों का। मेरा नाम AKASH KUMAR PANDEY है और मैं आप लोगों को एग्रीकल्चर से रिलेटेड जानकारियाँ प्रोवाइड कराता हूँ। मैं इससे पहले आप लोगों के लिए क्लासिफिकेशन ऑफ क्रॉप की वीडियो डाल चुका हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा CROP ROTATION के बारे में। CROP ROTATION मतलब फसल चक्रीकरण के बारे में। तो फसल चक्रीकरण क्यों आवश्यक है और कैसे किया जाता है और क्यों किया जाता है और इसके फ़ायदे क्या-क्या हैं, इसके सब के बारे में मैं आप लोगों को अपने वीडियो में आज बताऊंगा। और सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोगों ने मेरा YouTube channel agritech with Akash को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग जाके उसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और पूरा वीडियो देखिए और इससे जानकारी प्राप्त करिए। अब, अब मैं आप लोगों को बताता हूं CROP ROTATION के बारे में। आइए देखते हैं। CROP ROTATION, फसल चक्रीकरण। फसल चक्रीकरण खेतों में उर्वरा शक्ति बनाए रखने के लिए और उपज को बढ़ाने के लिए किया जाता है, जिसका, जिसके फादर हैं, father of crop rotation Norfrox को कहा जाता है। नॉरफ्रॉक्स जी ने CROP ROTATION को <clears throat> बनाया। और इसके आगे हम आप लोगों को अब बताते हैं कि इंट्रोडक्शन ऑफ CROP ROTATION, मतलब इसका इंट्रोडक्शन क्या है, इसका परिचय क्या है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि CROP ROTATION का परिचय क्या है। जैसे कोई भी फसलें होती हैं, उसकी फसलों की निरंतर बुआई करने से उसमें खेतों में विकार मतलब सॉइल सिकनेस हो जाती है, जो एक प्रमुख समस्या है। निरंतर एक ही फसल ली जाती है अगर, तो उसमें रोग और तमाम तरह की कीट उसमें आ जाते हैं, इसलिए उनको सुगमता से वो काफ़ी दिनों तक उसी खेत में रहते हैं, उसी सॉइल में रहते हैं और अपनी संख्या में निरंतर ग्रोथ करते रहते हैं, जिससे भूमि इतनी रोगग्रसित हो जाती है कि उसमें किसी विशेष फसल की खेती करना कठिन हो जाता है। इसलिए कुछ समय बाद उसमें प्रतिरोधी किस्में उगाया जाता है। तो इससे यह आशा रहती है कि जो रोग भूमि में था या जो रोगजनक भूमि में था वो भूखा रहकर दुर्बल हो जाएगा और मर जाएगा और हमारे जो है सॉइल की फर्टिलिटी बनी रहेगी। आते हैं अब दूसरा टॉपिक हम आप लोगों को बताते हैं, modern concept of crop rotation, मतलब फसलों की जो आधुनिक धारणा है उसके बारे में मैं आप लोगों को बताता हूं। जैसे CROP ROTATION का प्रमुख सिद्धांत जो है वो सॉइल की उर्वरा शक्ति मतलब फर्टिलिटी को स्थिर रखते हुए फसलों की पैदावार मतलब फसलों की यील्ड जो होती है, जो पैदावार होती है उसमें वृद्धि करना है। पहले जो किसान थे वो कुछ भागों को खेती करते थे तथा कुछ भागों को खाली छोड़ देते थे, जिसको आम भाषा में या गांव की भाषा में परती छोड़ना कहा जाता था। तथा वो अनाजों मतलब सीरियल्स की फसलों के साथ साथ फसल चक्र में दाल वाली फसलों को भी चुनते थे, जिससे क्या होता था, दाल वाली फसलें जो थीं वो नाइट्रोजन का फिक्सिंग करती थीं और मृदा की उर्वरा शक्ति बना बढ़ाती थीं। भूमि में या मृदा में जो जीवांश पदार्थ उपस्थित रहते हैं, इसलिए किसान खेतों में हरी खाद या उपस्थित रहते हैं या उपस्थित करने के लिए या और फर्टिलिटी उसकी बढ़ाने के लिए, जीवांश पदार्थ की फर्टिल जीवांश पदार्थ की उपयोगिता बढ़ाने के लिए, उपस्थिति बढ़ाने के लिए उसमें किसान सनई, ढैंचा आदि ग्रीन मैन्योर जो होती हैं उनकी उनको खेत में उगाता था, जिसे फसल चक्र के सिद्धांत के अनुसार किसानों को गहराई में जाने वाली मतलब डीप रूटिंग की जो फसलें होती हैं उसके पश्चात उथली जड़ वाली मतलब सेलो रूट वाली फसलों को बोना चाहिए। अब हम थर्ड टॉपिक बताते हैं आप लोगों को, principal Of CROP ROTATION, मतलब फसल चक्रीकरण के सिद्धांत। इसमें मैं आप लोगों को बताता हूं कि इसको कैसे अपनाया जाता है और मतलब कैसे कैसे किया जाता है। तो इसमें पहला टॉपिक, पहला पॉइंट है जो है, जैसे जिन फसलें मतलब क्रॉप्स को अधिक खाद देनी पड़ती है, तो जिन फसलों को अधिक खाद देनी पड़ती है उसकी बुआई करने के बाद कम खाद वाली फसलों को बोना चाहिए, क्योंकि पहली फसल की बची हुई खाद दूसरी फसल के काम में आ जाती है। जैसे आलू की फसल के बाद प्याज या आलू की फसल के बाद मूंग की खेती करना। अब दूसरा आता है पल्स क्रॉप। पल्स क्रॉप में यह दाल वाली फसलों के साथ बिना दाल वाली फसलें जो बोते हैं उसके बाद जो फसलें बोई जाती हैं वो बिना दाल वाली मतलब नॉन पल्स वाली फसलें बोई जाती हैं। इसमें इससे क्या होता है कि इसकी फसलों में जड़ों में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता रहता है, जिससे मृदा में प्रचुर मात्रा में नाइट्रोजन उपस्थित हो जाता है। उसके बाद जब हम बिना दाल वाली फसलों को भी बोते हैं तो उसके लिए उर्वरा शक्ति पहले से उसमें रहती है, इसलिए उसमें कम उर्वरक डालना पड़ता है। जैसे अरहर, मूंग, चना या उड़द के बाद ज्वार की फसल तथा मटर के बाद धान की फसल की खेती करना। अब तीसरा आता है गहरी जड़ वाली मतलब डीप रूट के बाद उथली जड़ वाली फसलों की बुआई करना, जिससे जिससे सॉइल की उर्वरा शक्ति स्थिर रहती है। जैसे अरहर के बाद गेहूं, सरसों के बाद मूंगफली तथा कपास के बाद गेहूं आदि बोना चाहिए। चौथा है ऐसी फसलें जिन्हें पानी की अधिक आवश्यकता होती है, उसके बाद कम पानी की आवश्यकता वाली फसलों को बोना चाहिए। जैसे धान के बाद चना की खेती करना लाभदायक होता है। अब आता है पांचवा, पांचवा टॉपिक है जैसे फसल चक्र को इस प्रकार किया जाना चाहिए कि दोनों फसलों को हानि पहुंचाने वाले जो पेस्ट हैं, मतलब कीट हैं तथा रोगजनक जो डिजीज हैं, हैं एक ही फसल, एक ही प्रकार के, अर्थात एक ही फसल को लगातार नहीं बोना चाहिए, अलग-अलग प्रकार के बोना चाहिए, जिससे एक जो रोग उससे पहले वाली फसल में लग चुका है वो हम जो फसल फ्यूचर में ले रहे हैं या प्रेजेंट में ले रहे हैं उसमें नहीं लगना चाहिए। छठा टॉपिक है कि मृदा तथा जलवायु के अनुसार ही फसल चक्र को बनाना चाहिए, जिससे सॉयल और क्लाइमेट दोनों को ध्यान में रखते हुए हमें फसल, फसल चक्र को बनाना चाहिए। अब देखते हैं अगला, जिन फसलों में अधिक गुड़ाई या निराई की आवश्यकता होती है उसके बाद कम निराई गुड़ाई वाली फसलों को बोना चाहिए, जैसे कपास के बाद मेथी की फसल उगाना चाहिए। और अब देखते हैं लास्ट इसका सिद्धांत जो है, CROP ROTATION को इस प्रकार बनाना चाहिए कि किसानों को, किसानों के पास जो श्रम, सिंचाई या उर्वरक तथा बीज आदि की उचित व्यवस्था हो और उसे अपनी आवश्यकता अनुसार अनाज, दाल, सब्जी, रेशे वाले पौधे तथा पशुओं के चारा ये आदि प्राप्त हो जाए। तो इससे क्या होता है कि हमारी एक तो उर्वरा शक्ति खेतों की बनी रहती है और उपज भी बढ़ती रहती है और हमारे खेत में फर्टिलिटी बनी रहती है। अब हम अगला टॉपिक देखेंगे कि सिलेक्शन ऑफ CROP ROTATION. अब हम आते बताते हैं आप लोगों को सिलेक्शन ऑफ CROP ROTATION, मतलब फसलों का कैसे चयन किया जाता है, किस किस आधार पे इसका चयन किया जाता है। तो इसमें पहला टॉपिक आएगा जलवायु, मतलब क्लाइमेट। मतलब फसलों का चयन इस प्रकार से करना चाहिए जिसके जो भी फसल बोई जा रही है उसके अनुकूल जलवायु हो। और सेकंड आता है मृदा। मृदा में जैसे CROP ROTATION में मृदा का विशेष ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कुछ फसलें जैसे कपास हो गया, चना, धान के लिए भारी मृदा आवश्यक होती है, जबकि मक्का, मूंगफली, गेहूं, ज्वार आदि के लिए लाइट सॉइल मतलब हल्की मृदा की आवश्यकता होती है। तथा जई हो गया, मक्का तथा गेहूं की फसलों के लिए हल्की तथा अम्लीय मृदा की अधिक उपयुक्त मानी जाती है। इसकी खेती के लिए अम्लीय और हल्की मृदा उपयुक्त मानी जाती है। और तीसरा है आर्थिक कारण। आर्थिक कारण जैसे फसलों के उत्पादों को बेचने के लिए उचित व्यवस्था होनी चाहिए, मंडी की व्यवस्था होनी चाहिए, छोटी मंडियों की व्यवस्था होनी चाहिए, यातायात की सुविधाएं होनी चाहिए, भंडारण की सुविधाएं होनी चाहिए। ये सारी सुविधाएं आर्थिक कारण में आते हैं। तो इसमें क्या होना चाहिए कि फसल के भंडारण का प्रबंध अच्छा होना चाहिए। शहरों के पास गांव में साग सब्जियों की खेती करना चाहिए, जिससे जो है किसानों की आर्थिक स्थिति भी मजबूत रहे और CROP ROTATION जो है, फसल का चक्र जो है वो बना रहे और इस, इस सबको ध्यान में रखते हुए फसलों का चयन करना चाहिए।
अब हम देखते हैं एडवांटेज ऑफ CROP ROTATION, मतलब फसल चक्र से हमको क्या लाभ होता है। फसल चक्र से हमको क्या लाभ होता है तो जानेंगे। पहले जानेंगे कि फसल चक्र, जैसे भूमि में फसल चक्र अपनाने से भूमि में उर्वरा शक्ति बनी रहती है। फिर दूसरा कह सकते हैं कि कीटों, रोगों तथा खरपतवारों को आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है फसल चक्र के उपयोग से या फसल चक्र अपनाने से। तीसरा कह सकते हैं इससे अधिक उपज प्राप्त हो सकती है, मतलब अगर फसल चक्र आप अपनाते हैं तो उसमें क्या होता है, आपको सही से उर्वरक भी मिल जाता है, सही जलवायु मिल जाती है, सही मृदा मिल जाती है, सही प्रकार से पानी मिल जाता है। तो इससे क्या होता है, हमारी जो फसल होती है उसकी उत्पादकता बढ़ जाती है, मतलब उसकी उपज बढ़ जाती है। चौथा कह सकते हैं दाल वाली फसलों के द्वारा मृदा की फिजिकल कंडीशन, जो भौतिक दशा होती है, उसमें सुधार हो जाता है तथा मृदा में जैव पदार्थ की प्रचुरता बनी रहती है। और पांचवा है सिंचाई तथा उर्वरक अगर सीमित हैं, मतलब अगर आपके पास सिंचाई और उर्वरक सीमित हैं तब भी फसलों को अच्छी उपज प्राप्त हो सकती है अगर आप CROP ROTATION अपनाते हैं। छठवां कह सकते हैं फसल उत्पादकों की मांग को बाजार में पूरा किया जा सकता है। अगर आप CROP ROTATION सही से अपनाते हैं तो जो हमारे बाजार की मांग है या जो लोगों की मांग है उसको हम पूरा कर सकते हैं। और सतवां जानेंगे मृदा को वायु तथा लीचिंग से बचाया जा सकता है, मतलब जो मृदा क्षरण होता रहता है, वायु से कटाव हो जाता है या जल के द्वारा उसके अंदर उसकी जो फर्टिलिटी होती है वो लीच हो जाती है, लीच होकर नीचे चली जाती है, उससे बचाया जा सकता है। और आठवां जानेंगे, और एक बाद में ये है कि फसल चक्र अपनाने से जो मृदा अपरदन होता है वो काफी हद तक रुक जाता है, मतलब जो मृदा कटाव होता है वो काफी हद तक रुक जाता है। फसल चक्र में जो जो फसलें, मतलब जैसे एक वर्षीय है, दो वर्षीय है और बहुवर्षीय फसलें बोई जाती हैं, वो फसलें मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, वो मैंने क्लासिफिकेशन ऑफ क्रॉप में वो फसलें मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो आप लोग जाइए और उसमें क्लासिफिकेशन ऑफ क्रॉप में देखिए कि कौन-कौन सी फसलें एक वर्ष में बोई जाती हैं, द्वितीय वर्ष में बोई जा-, दो वर्षीय कौन सी फसलें हैं और बहुवर्षीय फसलें कौन-कौन सी हैं, उसमें जो है जाइए और देखिए, जिससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि फसल चक्र में कौन-कौन सी फसलें हमको अपनाना सही रहेगा। तो धन्यवाद, आज के लिए इतना ही। मैं आप लोगों को बताना, फिर से बताना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा और बताएं कि कौन सी आपको कौन सा और किस टॉपिक का वीडियो चाहिए, मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराता रहूँगा। और आप लोगों ने जो अभी तक हमको प्यार दिया है, आगे ही ऐसे आप लोग प्यार देते रहिए। चाहूँगा आप लोग ऐसे ही प्यार बनाए रहिए और हमारी वीडियो को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। धन्यवाद।